दोस्तों, radhakrishna का प्रेम किसी से छुपा हुआ नहीं है, लेकिन भगवान कृष्ण के वृंदावन से चले जाने के बाद राधा का वर्णन बहुत कम हो जाता है। ऐसे में बहुत से भक्त यह जानना चाहते हैं कि आखिरकार radha ki mrityu kaise hui। अब माता radha ki mrityu से जुड़े रहस्य को इस वीडियो के माध्यम से उजागर किया गया है। इतना ही नहीं दोस्तों, आज हम आपको radha ki mrityu कहाँ हुई थी व radha ki mrityu कब हुई थी जैसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर भी देने वाले हैं। इसे जानकर अवश्य ही आपको माता राधा के अंतिम पलों को जानने में सहायता होगी। साथ ही यह भी जानने को मिलेगा कि radha ki mrityu के बाद भगवान श्री कृष्ण ने क्या किया था। radha ki mrityu kaise hui। वैसे तो ग्रंथों में राधा के बारे में नहीं लिखा गया है, किंतु बाद की लोक कथाओं और काव्यों में राधा को स्थान दिया गया है। द्वापर युग के समय श्री कृष्ण के ऊपर लिखे गए किसी भी ग्रंथ में राधा का नाम नहीं मिलता है। ऐसे में आज हम आपको बाद की प्रचलित लोक कथाओं के अनुसार ही राधा रानी की मृत्यु का रहस्य बताएंगे। राधा की मौत कोई सामान्य मौत नहीं थी। वह इसलिए क्योंकि जिसे ईश्वर के निकट मौत मिले वह मौत नहीं मोक्ष कही जाती है। वैसे भी राधा तो स्वयं कृष्ण का ही रूप थी और इसी कारण दोनों का विवाह नहीं हो पाया था। अब माता राधा के जीवन के अंतिम क्षण कैसे थे और उन्होंने किस तरह से अपने प्राण त्यागे थे, आइए उसके बारे में एक एक करके जान लेते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। हम सभी राजा दशरथ के द्वारा कैकेयी को दिए दो वचनों के बारे में तो जानते हैं, लेकिन श्री कृष्ण ने भी वृंदावन से जाने से पहले राधा रानी को दो वचन दिए थे। बात उस समय की है जब मथुरा से श्री कृष्ण का बुलावा आ गया था ताकि वे कंस का वध कर अपने कर्तव्यों का पालन कर सकें। उसके लिए भगवान कृष्ण को वृंदावन नगरी और राधा को हमेशा के लिए छोड़कर जाना था। उस समय श्री कृष्ण यमुना किनारे उदास बैठी राधा से मिलने गए थे। जब श्री कृष्ण राधा से मिलकर जाने लगे तो राधा ने उनसे दो वचन मांग लिए थे। पहले वचन के अनुसार राधा के हृदय में हमेशा श्री कृष्ण का ही वास रहेगा। दूसरे वचन के अनुसार radha ki mrityu से पहले श्री कृष्ण उन्हें दर्शन अवश्य देंगे, अर्थात उनसे मिलने आएंगे। श्री कृष्ण ने राधा को यह दोनों वचन दिए और बदले में एक वचन यह मांग लिया कि radhakrishna की याद में अब एक भी आंसू नहीं बहाएगी। इसके बाद श्री कृष्ण मथुरा नगरी चले गए थे। मथुरा जाने के बाद श्री कृष्ण ने दुष्ट कंस का वध कर दिया था। इसके कुछ वर्षों के पश्चात वे द्वारका बस गए थे। वहां उनका विवाह रुक्मिणी से हो गया था। श्री कृष्ण की कुल आठ पत्नियां थीं। दूसरी ओर राधा का विवाह भी अपने ही गांव के किसी यादव से हो गया था। राधा ने अपने हर कर्तव्य का पालन किया, लेकिन उनके हृदय में केवल श्री कृष्ण का ही वास था।
एक दिन वह आया जब राधा बूढ़ी हो गई और अपने सभी कर्तव्यों से मुक्त हो गई। तब वे बरसाना से द्वारका की ओर निकल पड़ी। द्वारका के राजभवन में उनकी भेंट श्री कृष्ण से हुई। श्री कृष्ण ने उन्हें राजभवन में ही एक देविका के तौर पर रख लिया था। हालांकि अब समय का चक्र बदल चुका था और दोनों को ही अपने कर्तव्यों का निर्वहन करना था। राधा रानी का वहां मन नहीं लगा क्योंकि वृंदावन के कान्हा और द्वारका के श्री कृष्ण में बहुत अंतर आ चुका था। इस कारण एक दिन राधा ने द्वारका के राजभवन को भी त्याग दिया और वनों में चली गई। अब radha ki mrityu का रहस्य जानने का समय आ गया है। द्वारका नगरी छोड़ने के अगले कुछ समय तक राधा वनों में कृष्ण की खोज में भटकती रही। भटकते भटकते कई दिन बीत गए और एक दिन ऐसा आया जब राधा का शरीर कमजोर पड़ने लगा और मृत्यु निकट आने लगी। कृष्ण से लिए अपने वचन के अनुसार राधा ने उन्हें दर्शन देने को कहा। राधा के पुकारते ही श्री कृष्ण उसी समय द्वारका को छोड़कर राधा की ओर कुछ उसी तरह दौड़े जिस प्रकार एक समय पहले radhakrishna की बांसुरी की धुन को सुनकर दौड़े चली आती थी। जब कृष्ण राधा के पास पहुंचे तो उनकी मरणासन्न स्थिति को देखकर बहुत दुखी हो गए। उन्होंने राधा से उनकी अंतिम इच्छा प्रकट करने को कहा। इस पर राधा ने उन्हें फिर से उसी धुन में बांसुरी बजाने को कहा जिसे वे वृंदावन में बजाया करते थे। यह सुनकर श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी उठाई और उसे बजाने लगे। कहते हैं कि श्री कृष्ण ने दिन रात बिना रुके बांसुरी बजाई। बांसुरी की यही धुन सुनते सुनते ही राधा रानी ने अपने प्राण त्याग दिए थे। यह भी कहते हैं कि radha ki mrityu को देखकर स्वयं नारायण अवतार श्री कृष्ण भी इतने दुखी हो गए थे कि उन्होंने अपनी बांसुरी वहीं तोड़कर फेंक दी थी और फिर कभी उसे हाथ नहीं लगाया था। आशा है कि आपको अपने प्रश्न radha ki mrityu kaise hui का उत्तर मिल गया होगा। अब यदि आपके मन में यह प्रश्न है कि राधा रानी की मृत्यु कहाँ हुई थी तो इसका कोई स्पष्ट उत्तर नहीं है। वह इसलिए क्योंकि द्वारका नगरी को छोड़ने के बाद राधा वनों में चली गई थी और कई दिनों तक वहीं रही थी। संभवतः वह द्वारका नगरी के आसपास के वन ही होंगे क्योंकि वे श्री कृष्ण से ज्यादा दूर नहीं गई होगी। फिर भी यह पक्के तौर पर नहीं कहा जा सकता है कि वह कौन सा स्थान था जहां माता राधा ने अपने प्राण त्याग दिए थे। इसके बारे में कहीं पर भी वर्णन नहीं मिलता है। अपनी मृत्यु के पश्चात राधा श्री कृष्ण में ही विलीन हो गई थी। श्री कृष्ण ने द्वापर युग के अंत में जन्म लिया था। एक तरह से वह समयकाल द्वापर युग के अंत का और कलयुग की शुरुआत का समय ही माना जाएगा। कलयुग की शुरुआत अर्जुन के प्रपौत्र व अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित के समय हुई थी। एक तरह से श्री कृष्ण की तीसरी पीढ़ी में इसकी शुरुआत हुई थी।
हालांकि श्री कृष्ण का पूरा परिवार तो गांधारी के दिए श्राप के कारण पहले ही मृत्यु की गोद में समा गया था। कथाओं में यह बताया गया है कि जब माता राधा कृष्ण से मिलने द्वारका नगरी आई थी तो उस समय उन्हें श्री कृष्ण के रुक्मिणी और सत्यभामा से हुए विवाह का पता लगा था। इसका अर्थ यह हुआ कि उस समय तक श्री कृष्ण के दो ही विवाह हुए थे। उसके बाद राधा रानी कुछ समय के लिए ही द्वारका नगरी रही थी और फिर वनों में जाकर कुछ ही दिनों में उन्होंने प्राण त्याग दिए थे। इस तरह से राधा की मौत श्री कृष्ण के दूसरे विवाह के कुछ समय पश्चात ही हो गई थी। बहुत लोगों के मन में यह बात भी रहती है कि राधा की मृत्यु किसी पाप के कारण हुई थी, जबकि ऐसा नहीं है। माता राधा स्वयं नारायण का अवतार थी, जबकि रुक्मिणी लक्ष्मी का अवतार थी। श्री कृष्ण व राधा दोनों ही नारायण अवतार थे और इसी कारण दोनों का विवाह नहीं हो पाया था। नारायण को किसी तरह का पाप नहीं लग सकता है। तो यह बात बिल्कुल मिथ्या है कि राधा की मौत किसी पाप के कारण हुई थी। यह लोगों के द्वारा सनातन धर्म का दुष्प्रचार करने के लिए फैलाया गया एक भ्रम है। ऐसे में आप इसे अपने दिमाग से निकाल दें कि radha ki mrityu किसी पाप के कारण हुई थी। आज आपने यह जान लिया है कि radha ki mrityu kaise hui, मृत्यु और उसके बाद श्री कृष्ण के द्वारा अपनी बांसुरी तोड़ने की घटना बहुत ही मार्मिक है। इसके द्वारा ईश्वर ने भी मानवीय रूप में मनुष्य की भावनाओं को दिखाने का काम किया है, जो अद्भुत है। श्री कृष्ण का राधा के प्रति और राधा का श्री कृष्ण के प्रति प्रेम निश्चल था, जिसकी तुलना नहीं की जा सकती है। यही कारण है कि श्री कृष्ण की आठ पत्नियां होने के बाद भी आज तक उनका नाम केवल और केवल राधा रानी के साथ ही लिया जाता है। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। लाइक लिए शेयर कीजिए। Thanks for watching.